नाइन्टी टू से नाइन्टी सेवन का जो मेरा एक जो दरमियान मैं नगर सेवक जो लोगों ने मुझे चुना था इंडिपेंडेंटली तो उस वक्त तो मैंने काफ़ी काम किया है और उसी कामों को यहाँ तक कि बहुत आगे भी बढ़ाया और उसी काम के साथ साथ में मेरी हर कोई एक जो सोशल एक्टिविटीज़ थी, वो स्कूलों को लगकर थी, कोई समाज इंस्टीट्यूशन को लगकर रही, कुछ अंजुमन इस्लाम के मैं ट्रस्टी होने के नाते स्कूल बनाया, कार्तिका हाई स्कूल वालों की भारत एजुकेशन का विवेक स्कूल बनवाने के लिए ऐसे कई एक स्कूलें बनी है, पहले से भी बनी है और मैं बनता चला गया, बनाता चला गया, क्योंकि education is one of the very important part of everybody's life. तो मैं उसके ऊपर खास ख्याल किया और रात समाज सेवा समाज सेवा में कॉरपोरेशन को तकरीबन तकरीबन तीन सौ पैंसठ दिन से कहीं ना कहीं कोई मामला को लेकर मैं कम से कम 300 दिन कॉरपोरेशन में रहा हूँ। तो उसका देसी रूल्स एंड रेगुलेशन जो उसका प्लानिंग वगैरह करना, करवाना बिल्डिंगों की जो हाइट्स वगैरह के मामले में, उसके रूल्स एंड रेगुलेशन करने में, उसको पास करवाने में बिल्डिंग प्रपोजल्स को, ये सारी कार्रवाई करते हुए काफ़ी लोगों की मदद हुआ करती थी और आज भी है। और इसीलिए मैं कहीं कहीं भी मुझे कम नज़र नहीं आया। आज तकरीबन उसके 97 के बाद भी, आज 20 साल के बाद फिर लोगों ने मुझे जगाया है, लोगों ने कहा है और लोगों के आग्रह पर मैं फिर से एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ने बाहर निकला हूँ, जो कि एरिया तकरीबन तकरीबन मेरी पुरानी एरिया है और मुझे लोग आज भी उतना ही चाहते हैं, दिलो जान से चाहते हैं, लोग हमारे हैं, हम लोगों के लिए हैं और इसलिए मैं अपक्ष ही लड़ना पसंद इसके लिए किया कि हमारे लोग चाहते हैं कि आप हमारे बीच में रहें। यहाँ तक पॉलिटिकली पार्टियों का संबंध है, वो उसे मैं ज़्यादा तो नहीं कुछ कहूँगा, पर उसकी नगर सेवक जो बनने के बाद वो किसी रेस में चले जाते हो, लोगों की तरफ ख्याल नहीं किया। उसी वजह से मैं 20 सालों में काफ़ी यहाँ हमारे विभाग में समस्याएं देख रहा हूँ, जो जहाँ मैंने जहाँ छोड़ दिया था, जो काम छूटा था नगर सेवक के बाद, वो काम वही जगह पर है। मैं तो समझता हूँ कि विकास तो बहुत बड़ी बात है, सुधार भी नहीं हुआ है। तो आज मुझे ज़रूरत है कि हमारे यहाँ मेंटेनेंस के अलावा सुधार की भी, इम्प्रूवमेंट की भी ज़रूरत है। इम्प्रूवमेंट करने के बाद आगे डेवलपमेंट के लिए भी मेरे पास, हमारे पास पूरे जो प्लानिंग है, वो प्लानिंग के तहत मैं कुछ काम करवाना चाहूँगा। कामों की लंब लिस्ट बहुत बड़ी लंबी है, जो आगे आने वाले दिनों में मैं लोगों के सामने प्रकट करूँगा और लोगों के सामने ही आऊँगा। ये आप तो जानते हो कि अभी इलेक्शन डिक्लेयर हो ही चुका है और मैं बिल्कुल ही उससे पहले तैयारी कर चुका हूँ, होमवर्क कर चुका हूँ और मेरे पास उस होमवर्क करने के बाद मुझे लगता है कि मैं यहाँ समर्थ हूँ, सक्षम हूँ लोगों की नज़र में, तो मैं लोगों के लिए बिल्कुल हरदम तैयार हूँ और इसी वजह से मैंने अपक्ष इलेक्शन लड़ना चाहा हुआ है। माध्यम से मैं हमारे लोगों को बताना चाहूँगा, कि पूरा विभाग मेरा, पूरे विभाग में हमारी जो जनसंख्या है वो कॉस्मोपॉलिटन से है। मेरे यहाँ <clears throat> हर एक धर्म के एक, हर एक जाति के लोग हैं, पर हमारे वहाँ इतने लोग सेक्युलर हैं और जो सेक्युलर समाज से मैं भी वाकिफ़ हूँ और मैं चाहता हूँ कि आज <clears throat> हमारे यहाँ जो सेक्युलर लोग हैं वो सेक्युलर लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं फ़िरोज़ मंत्री सिर्फ काम में दिल लगा के काम करता है, नाम तक नहीं पूछता, क्योंकि नाम पूछते हैं तो दूसरा कुछ दिमाग में आ जाए, उससे बजाय उससे उस शख्स से, आने वाले शख्स से मैं पूछता हूँ आपको काम क्या है। काम बताने पर जब वो काम हो जाता है तो हर एक धर्म के, हर एक जाति के लोग मुझे समझते हैं कि फ़िरोज़ मंत्री तो हमारे वो हैं कि जो इतने सेक्युलर हैं कि मैंने पिछली बार भी कई एक मंदिर मस्जिद से लेकर धर्म स्थानों से लेकर एजुकेशन ट्रस्ट को लेकर हर एक को एक प्राधान्य दिया है, एक इम्पोर्टेंस दिया है और उसको इम्पोर्टेंस को लेकर उस वक्त से लेकर आज तक फ़िरोज़ जैनुद्दीन मंत्री अपने नाम से प्रचलित हैं और तमाम लोग चाहते हैं कि एक बार फ़िरोज़ मंत्री को हम नगर सेवक बनते हुए देखना चाहते हैं। मुझे तो लगता है कि मेरे लोग मुझे बहुत ही बड़ी इस वक्त मेरी कामयाबी देखना चाहेंगे और लोग, मैं, मैं भी उत्सुक हूँ, हमारे लोग भी उत्सुक हैं। हमारे लोगों से इतने सेक्युलर लोग मैंने कोई विभाग में नहीं देखा जितने मेरे विभाग में हैं और ये एक सौ पैंसठ विभाग में फिर से एक रिकॉर्ड साबित होगा कि मुंबई शहर में इसी विभाग से पहले जो पिछला विभाग से लोगों ने मुझे इंडिपेंडेंट चुन के दिया था, आज वही लोग फिर से एक बार इंडिपेंडेंट चुन के देंगे। ये मैं पूरी उम्मीदों के साथ आपसे बताना चाहूँगा।